हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Jitendra M R study पर। दोस्तों, मैं हूं Jitendra MR Yadav. साझेदारी यानी Partnership का पार्ट दो देखिए तो ए और बी दस महीने के लिए तीस रुपये प्रति माह की दर से एक मैदान को किराए पर लेते हैं, जिसमें ए अपनी दस गायें नौ महीने तक रखता है। तो बताए कि बी शेष समय के लिए कितनी गायें रख सकता है यदि वह ए से साठ रुपया कम दे कम देता है। देखिए तो जैसे कि ए और बी दस महीने के लिए तीस रुपये प्रति माह, यानी एक माह का तीस रुपया किराया देगा, तो दस माह है तो देखिए तो यहाँ जैसे यहाँ लिखते हैं दस, एक माह का तीस रुपया, तो दस माह का तो दस गुना तीस करेंगे तो यहाँ तीन सौ हो जाएगा, यानी तीन सौ रुपया देना है, दोनों मिलकर तीन सौ रुपया पे करता है। तो देखिए तो यहाँ लिख सकते हैं ए प्लस बी बराबर तीन सौ, यानी दोनों मिलाकर तीन सौ रुपया देता है। और प्रश्न में कहा गया है कि यदि वह ए से साठ रुपया कम देता है, ए से साठ रुपया कम देता है तो कौन कम देता है, तो बी कम देता है। ए से साठ रुपया कम देता है, कौन कम देता है, तो बी कम देता है, कितना, साठ रुपया कम। अब देखिए तो देखिए तो अब आपको क्या करना है, जैसे ही प्लस बी माइनस बी कट जाएगा, ए और ए को जोड़ते हैं तो यहाँ टू ए हो जाएगा और 300 प्लस साठ को जोड़ेंगे तो यहाँ 360 हो जाएगा। जब विपरीत चिन्ह रहता है तो जोड़ने पर हो जाएगा, यहाँ डायरेक्ट आप लिख लीजिए जोड़ने पर, समान चिन्ह में घटाने पर और विपरीत चिन्ह में जोड़ने पर। तो प्लस बी से माइनस बी कट गया, ए प्लस ए तो टू ए और तीन सौ प्लस साठ तो तीन सौ साठ। अब आपको क्या करना है, जैसे यहाँ देखिए तो इधर दो जो है गुना में है ए के साथ, तो बराबर क्यों आ जाएगा तो भाग में हो जाएगा। दो से अगर 360 में भाग देंगे तो ये 180 हो जाएगा, यानी ए का मान जो है 180 निकल गया। तब आपको क्या करना है, फिर से देखिए तो इसको समीकरण फर्स्ट मान लीजिए और इसको समीकरण सेकंड मान लीजिए। तो देखिए तो लिखते हैं समीकरण, समीकरण फर्स्ट में ए का मान रखने पर, देखिए तो समीकरण फर्स्ट में ए का मान रखने पर, तो समीकरण फर्स्ट है ए प्लस बी बराबर तीन सौ। तो देखिए तो अब आपको क्या करना है, ए का मान यहाँ एक सौ अस्सी दिया हुआ है तो एक सौ अस्सी प्लस बी बराबर तीन सौ। यहाँ देखिए तो बी तीन सौ और ये एक सौ अस्सी प्लस में है बराबर की साइड, तो बराबर की उस साइड जाएगा तो माइनस में हो जाएगा एक सौ अस्सी। अब देखिए तो 300 में से 180 घटाएँगे तो यहाँ 120 हो जाएगा, यानी बी का मान जो है 120 हो गया और ए का मान जो है 180 हो गया। तो प्रश्न में कहा गया है, देखिए तो फिर से क्वेश्चन पढ़ते हैं, ए और बी 10 महीने के लिए तीस रुपये प्रति माह की दर से एक मैदान को किराए पर लेते हैं, जिसमें ए अपनी दस गाय, देखिए तो ए और बी का कहानी है, यहाँ लिखते हैं, देखिए तो ए और बी, देखिए तो ए अपनी दस गाय नौ महीना तक रखता है और बी जो है जिसमें तो बताए बी शेष बी शेष समय के लिए कितनी गाय रख सकता है। तो देखिए तो गाय की संख्या को x मान लिए हैं और देखिए तो कुल दस महीना है, जिसमें से ए जो है नौ महीना रखा है तो बचा कितना, दस में से नौ घटाएँगे तो यानी एक। ए जो है नौ महीना तक रखा और दस महीना तक के लिए मैदान लिया गया है, तो एक महीना के लिए बी रखेगा और कितना गाय तो एक्स मान लिए हैं। देखिए तो दोनों का जो है पूंजी का अनुपात, लाभ का अनुपात दिया हुआ है 180 और 120। तो यहाँ लिख सकते हैं, देखिए तो 180 बटा 120। अब आपको क्या करना है, जैसे यहाँ देखिए तो एक जीरो से एक जीरो कट गया, ये देखिए तो छह दूनी बारह और छह त्रिक अठारह। अब यहाँ देखिए तो यहाँ से कट जाएगा तीन तिया नौ। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ देखिए तो x गुना एक तो x हो जाएगा और x को क्रॉस गुना करेंगे नहीं कुछ तो यहाँ एक, तो x को x गुना करेंगे तो यहाँ x हो जाएगा। और देखिए तो 10 गुना तीन तो 30 हो गया और 30 को दो से गुना करेंगे क्रॉस तो यहाँ 60 हो जाएगा, यानी x का मान जो है 60, यानी बी शेष समय के लिए 60 गाय रख सकता है, यानी बी जो है शेष समय के लिए कितना, एक महीने के लिए 60 गाय रख सकता है, जो कि ऑप्शन नंबर एक में दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए तो ए और बी 10 महीने के लिए किसी मैदान को किराए पर लेते हैं। ए अपनी 80 गाय सात महीने तक रखता है, तो बताए कि बी शेष समय के लिए कितनी गाय रख सकता है। वह ए जितना देता है उतना ही तथा उससे आधा अधिक किराया देता है। देखिए तो ए जो है अपनी 80 गाय सात महीना तक रखता है, तो देखिए तो यहाँ लिखते हैं ए बटा बी।
अब देखिए तो ए जो है अस्सी गाय सात महीना तक रखता है। तो प्रश्न में कहा गया है बी शेष समय के लिए कितनी गाय रख सकता है। देखिए तो कुल जो है दस महीना तक के लिए मैदान को किराया पर लिया गया है, जिसमें से ए जो है सात महीना तक रख लिया, तो बी कितना महीना तक रखेगा, यानी तीन, सात तीन दस, और कितना गाय तो एक्स मान लिए हैं। उसके बाद प्रश्न में कहा गया है, प्रश्न में कहा गया है वह ए जितना देता है उतना ही, देखिए तो ए का मान ए समझते हैं कि दो रुपया देता है, ये देखिए तो दो दे रहा है, ए जितना देता है यानी दो देता है उतना ही, उतना ही यानी नीचे लिखेंगे बी भी उतना ही देता है तथा उससे आधा अधिक देता है, तो दो का आधा एक होता है, इसी में एक और जोड़ देना है। देखिए तो फिर से ए जितना देता है उतना ही जो है बी भी देता है और उससे आधा अधिक भी देता है, तो यानी देखिए तो अब कट जाएगा, दो से अगर अस्सी में भाग देंगे तो यहाँ चालीस बार में कट जाता है, और देखिए तो दो एक तीन, तो तीन से तीन कट गया, यानी कि जब बराबर रहे तो ऊपर से ऊपर और नीचे से नीचे आमने सामने कट जाता है। तो देखिए तो दो से अस्सी काटे तो चालीस और दो एक तीन, तीन से तीन कट गया। अब आपको क्या करना है, एक्स और क्रॉस गुना करना है तो एक्स और यहाँ देखिए तो एक है, तो एक, एक गुना एक्स करेंगे तो यहाँ एक्स हो जाएगा, और ये चालीस गुना सात करेंगे तो दो सौ अस्सी हो जाएगा, दो सौ अस्सी को एक से गुना करेंगे तो यहाँ दो सौ अस्सी हो जाएगा, यानी कि बीस से समय के लिए दो सौ अस्सी गाय रख सकता है, जो कि ऑप्शन नंबर तीन में दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए तो ए ने पैतालीस सौ रुपये लगाकर एक व्यापार प्रारंभ किया, कुछ महीने बाद तीन हजार रुपये पूंजी के साथ बी उसी व्यापार में शामिल हो जाता है। यदि वर्ष के अंत में दोनों के लाभ का अनुपात दो अनुपात एक हो तो बताए कि बी कितने कितने बाद शामिल हुआ है, कितने महीने बाद शामिल हुआ है। तो देखिए तो ए और बी है, तो सबसे पहले आपको लिखना है ए बटा बी यानी ए अनुपात बी। अब देखिए तो प्रश्न में कहा गया है ए पैंतालीस सौ रुपया लगाता है, तो देखिए तो ए पैंतालीस सौ रुपया लगाता है और बी जो है कुछ समय के बाद, कुछ समय के बाद तीन हजार रुपया लेकर आता है और बिजनेस में शामिल हो जाता है। देखिए तो यदि वर्ष के अंत में, यानी वर्ष के अंत में यानी एक वर्ष का व्यापार चला है तो एक वर्ष में बारह महीने होते हैं, तो यहाँ बारह लिखेंगे। और देखिए तो वर्ष के अंत में ये पता नहीं कितना समय के बाद आया है तो एक्स मान लेंगे, यानी कितना समय के बाद व्यापार में शामिल हुआ है पता नहीं तो एक्स मान लेंगे। अब आपको क्या करना है, जैसे यहाँ देखिए तो लाभ का अनुपात भी दिया हुआ है दो अनुपात एक, यानी दो अनुपात का मतलब बटा और नीचे एक हो जाएगा। देखिए तो अब आपको क्या करना है, दो जीरो से दो जीरो कट गया, ये देखिए तो पंद्रह दूनी तीस और पंद्रह तिया पैंतालीस। अब आपको क्या करना है, जैसे यहाँ देखिए तो दो से अगर बारह में भाग देंगे तो छह बार में कट जाता है। यहाँ देखिए तो दो तिया छह यानी तीन बार में कट गया, यहाँ एक्स है। अब क्या करना है, आपको क्रॉस गुना करना है। क्रॉस गुना करना है तो देखिए तो एक्स और यहाँ एक, तो एक्स गुना एक तो एक्स हो जाएगा। उसके बाद देखिए तो तीन गुना तीन तो नौ हो जाएगा, और नौ को एक से गुना करेंगे तो यहाँ नौ हो जाएगा, यानी एक्स का मान जो है नौ, यानी नौ महीना तक जो है व्यापार में रहा है कौन, तो बी रहा है। बी जो है नौ महीना तक व्यापार में शामिल रहा है। तो प्रश्न में कहा गया है तो बताए कि बी कितने महीने बाद शामिल हुआ है, कितने महीने बाद। देखिए तो व्यापार चला है बारह महीना, जिसमें से नौ महीना जो है बी शामिल रहा है, तो बारह में से नौ घटाइए तो यानी तीन, यानी तीन महीना जो है व्यापार, तीन महीना के बाद व्यापार में शामिल हुआ है बी। बी ने तीन महीना बाद व्यापार में शामिल हुआ, जो कि ऑप्शन नंबर एक में दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए तो बी की पूंजी ए की पूंजी से दुगुनी, लेकिन सी की पूंजी से तिगुनी है। यदि वर्ष के अंत में ग्यारह सौ रुपया का लाभ हो, जो कुल पूंजी का एक बटा दस भाग है, तो बताइए कि ए की पूंजी कितनी है। देखिए तो पहले तो प्रश्न में कहा गया है पूंजी का एक बटा दस भाग लाभ है, यानी देखिए तो पहले इससे पहले देखिए बी बी की पूंजी तो सबसे पहले तीन भाग में बटा हुआ है ए अनुपात बी अनुपात सी। देखिए तो बी की पूंजी ए की पूंजी से दुगुनी, ए की पूंजी से दुगुनी, अगर यहाँ तीन मानते हैं तो यहाँ छह, ए का पूंजी तीन है अनुपात में तो बी का पूंजी जो है छह हो जाएगा, तीन दूनी छह, दुगुनी है। लेकिन सी की पूंजी से तिगुनी, सी की पूंजी देखिए तो सी का पूंजी से तिगुना होना चाहिए कौन, बी का पूंजी, तो यहाँ दो मान लेते हैं, दो तिया छह, यानी सी का जो पूंजी है अनुपात में दो, उसका तिगुना करते हैं तब बी का पूंजी अनुपात में आता है। अब प्रश्न में कहा गया है यदि वर्ष के अंत में ग्यारह सौ रुपये का लाभ हो, जो कुल पूंजी का एक बटा दस भाग है। देखिए तो पूंजी का पूंजी का एक बटा दस भाग बराबर ग्यारह सौ। पूंजी का एक बटा दस भाग बराबर ग्यारह सौ। तो देखिए तो पूंजी बराबर अगर निकालते हैं तो ये ग्यारह सौ, और देखिए तो दस बराबर की इस साइड भाग में है, भाग में है इधर तो बराबर की उस साइड जाएगा तो गुना में हो जाएगा। देखिए तो ग्यारह गुना एक करेंगे तो ग्यारह, यहाँ दो जीरो और एक जीरो, तो कुल मिलाकर यहाँ तीन जीरो, यानी ग्यारह हजार। पूंजी बराबर जो है ग्यारह हजार। देखिए तो यहाँ प्रश्न में कहा गया है तो बताए कि ए की पूंजी कितनी है। अब देखिए तो अनुपात सबका योग अगर करते हैं तो ये हो जाएगा छः तीन नौ, नौ दो ग्यारह, अनुपात में ग्यारह और रियल मान ग्यारह हजार है। देखिए तो एक अनुपात का अगर मान निकालेंगे तो ग्यारह हजार बटा ग्यारह, ग्यारह से ग्यारह कट जाएगा, यानी एक अनुपात का मान जो है एक हजार हो जाएगा, यानी एक अनुपात का मान एक हजार। तो प्रश्न में कहा गया ए की पूंजी कितनी है, ए की पूंजी देखिए तो ए का पूंजी अनुपात में तीन है और एक अनुपात का मान एक हजार, तो तीन अनुपात का मान निकालना है तो तीन गुना एक हजार डेट इज तीन हजार, यानी कि ए की पूंजी का पूंजी कितना है तो तीन हजार रुपया हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर दो में दिया हुआ है। साझेदारी का पार्ट वन और अनुपात और समानुपात नहीं पढ़े हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहां से आप जाकर देख सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर, कमेंट्स और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।